Hello and welcome to Desi Pataka मैं हूँ आराधना आपके साथ। बिग बॉस के घर के अंदर ankita पूरी तरीके से अब Vikki के खिलाफ होती जा रही है और Vikki के सामने ही Vikki के बारे में बातें बोल रही है। Isha, ankita, Vikki इन तीनों के बीच में काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है कल नॉमिनेशंस के बाद और लग रहा है Isha जो है वो नॉमिनेशंस में जा चुकी है। अब यहाँ पर ankita ने ऐसा क्या बोला Vikki के खिलाफ और Isha को चेतावनी दी, चलिए आपको बताती हूँ। लेकिन उससे पहले आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबाएँ। bigg boss के घर के अंदर बीती रात ankita, Isha, Munawar और Vikki, ये सब और इंक्लूडिंग अभिषेक, ये सब एक ही सोफे पे बैठे हुए थे गार्डन एरिया में। और यहाँ पर ankita जो है वो Isha को समझा रही थी और Isha अपना व्यू पॉइंट दे रही थी। ankita ने बोला, देख Isha, तू ना बहुत अलग हो गई है, तू पहले जैसी नहीं रही है। मैंने तुझे इस घर में ना अपने बच्चे की तरह ट्रीट करा है, छोटी बहन की तरह ट्रीट करा है, लेकिन तूने कभी भी उस चीज़ की ना रिस्पेक्ट नहीं रखी। और तुझे प्यार मैं ज़्यादा करती थी Vikki से, लेकिन तूने कभी मेरे इमोशंस को ना समझते हुए ना Vikki को मेरे खिलाफ ही बोलती रही और वो जो मेरे खिलाफ बोलता रहा तुझसे आके तू वो सुनती रही। Vikki भी वहीं बैठा हुआ था और तू वो सुनती रही। तूने कभी भी ये नहीं सोचा कि ये मेरी बड़ी बहन है, तेरा कोई ड्यूटी होती थी तो मैं कहती थी तू रहने दे, मैं कर लूंगी। मेरा वो तरीका था तेरे को अपना प्यार दिखाने का, लेकिन तूने उस प्यार की कदर ही नहीं की। और पूरे दिन तू Vikki भैया Vikki भैया Vikki भैया करती थी, जबकि उस घर में उस कमरे में तुझे तेरी सबसे बड़ी सपोर्टर मैं थी, मैं सबसे लड़ती थी तेरे लिए, लेकिन तूने कभी मेरे को सपोर्ट और कभी मेरे लिए स्टैंड नहीं लिया। यहाँ पर Isha अपनी बात रखने लगी, लेकिन ankita ने कहा नहीं Isha तू गलत है। जिसके बाद Isha ने सॉरी भी बोला और ankita को गले भी लगाया, लेकिन Isha धीरे धीरे अब ankita के अगेंस्ट होती जा रही है और ये चीज़ साफ साफ दिख भी रही है, क्योंकि वो कल ऐश्वर्या से भी ankita की चुगलियां कर रही थी। आपका क्या कहना है? क्या अब ankita Vikki से बिना डरे सब कुछ बोलने लगी है? जिस तरह से Vikki उसके साथ बिहेव करता है ankita का उससे हो चुका है? वेल, आप अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।